दोस्तों आपको फोन में सिर्फ एक सेटिंग करना है और आप 24 घंटे online रहकर सभी लोगों को ऑफलाइन दिखाई देंगे whatsapp पर। अगर कोई बंदा आपको whatsapp पर मैसेज करेगा तो उसके whatsapp पर सिर्फ single tick दिखाई देगा, double tick दिखाई नहीं देगा। जबकि आपके फोन में इंटरनेट ऑन रहेगा, आप online पढ़ाई कर सकते हैं, फेसबुक और यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह देख सकते हैं, लेकिन सामने वाले को ऐसा ही लगेगा कि इस वक्त आप ऑफलाइन हैं और इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है। तो अगर आप इस सेटिंग को सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर कीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको नीचे आना है और एक कमेंट कर देना है, आप कौन सी सिटी कौन से गांव से है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है ऐप्स वाली सेटिंग में। तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ऐप्स वाली सेटिंग मिल जाएगी, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स में चले जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना है whatsapp. जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ whatsapp, तो आपके सामने यहाँ पर whatsapp आ जाएगा। आपको whatsapp की सेटिंग को यहाँ से ओपन कर लेना है। आप चाहे तो ये सेटिंग मोबाइल की होम स्क्रीन से भी आ सकते हैं। यहाँ पर आपको whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है और ऐप इन्फो में चले जाना है, तो यहाँ पर ये सेटिंग आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, डेटा यूजेज में चले जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको नीचे कुछ सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाएगी। इन सेटिंग की मदद से दोस्तों आप whatsapp पर इंटरनेट को ब्लॉक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं अभी आपको लाइव दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं अपने इस whatsapp से मैसेज कर लेता हूँ इस whatsapp पर, तो आप देखेंगे अभी मैसेज यहाँ पर मैसेज पर double tick शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने मैसेज किया और यहाँ पर दोस्तों मैसेज आ चुका है और मैसेज पर double tick भी शो हो चुका है। यानी कि इस बंदे को पता चल चुका है कि इस वक्त मैं online हूं लेकिन इसके मैसेज को ओपन नहीं कर रहा हूं। तो हमें क्या करना है, इस double tick को हाइड कर देना है, जिससे इस बंदे को ये लगेगा कि अभी हम ऑफलाइन है, इंटरनेट हमारे फोन में ऑन नहीं है। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको देख लेना है इस सेटिंग को। तो यहाँ पर आप क्या यूज़ कर रहे हैं, मैं दोस्तों वाईफाई यूज़ कर रहा हूँ मेरे फ़ोन में, तो यहाँ पर मैं वाईफाई वाली सेटिंग को ऑफ कर देता हूँ। अगर आप अपने मोबाइल में मोबाइल डेटा यूज़ कर रहे हैं, अगर सिम वन सिम टू, तो आपको यहाँ पर मोबाइल डेटा की सेटिंग को ऑफ कर देना है। ये सेटिंग ऑफ करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, रिसेंट ऐप से whatsapp को क्लियर कर देना है। ठीक है, अब दोस्तों अगर आपको कोई बंदा मैसेज करेगा तो उसके मैसेज पर सिर्फ single tick शो होगा, double tick शो नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं कितने ही मैसेज कर लूँ तो यहाँ पर सिर्फ single tick शो होगा, double tick शो नहीं होगा। और दोस्तों इस बंदे को ऐसा ही लगेगा कि आप इस वक्त ऑफलाइन हैं, online नहीं है, जबकि मैं यहाँ पर online हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, मैं यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मैं इस वक्त online हूँ। सभी एप्लीकेशन सभी यहाँ पर whatsapp पर, सॉरी यहाँ पर यूट्यूब पर काम कर रहा है मेरा यूट्यूब, आप देख सकते हैं इंटरनेट ऑन है, लेकिन इस बंदे को ऐसा ही लगेगा कि इस वक्त मैं ऑफलाइन हूँ। अब इस तरह से दोस्तों आप अपनी online पढ़ाई कर सकते हैं। आप चाहे तो whatsapp, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह पर वीडियोस देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं whatsapp को यूज़ नहीं करना और सभी लोगों को whatsapp पर ऑफलाइन दिखाना, लेकिन आप ये भी चाहते हैं कि आपके फ़ोन में इंटरनेट ऑन रहे और आप दूसरी एप्लीकेशन यूज़ कर पाए, online पढ़ाई कर पाए, तो उस केस में आप इस सेटिंग को यूज़ कर सकते हैं। कोई भी बंदा आपको मैसेज करेगा उसके whatsapp पर सिर्फ single tick दिखाई देगा, double tick दिखाई नहीं देगा। और यहां पर आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा दोस्तों कि आपको कोई ना कोई whatsapp पर मैसेज कर रहा है। आप देख सकते हैं उसका नाम वगैरह दिखाई नहीं देगा। आप चैट को ओपन करेंगे तो चैट में कोई मैसेज दिखाई नहीं देगा, लेकिन आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा कि कोई ना कोई आपको whatsapp पर मैसेज कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर आप ना ही किसी को मैसेज कर सकते हैं, ना ही आपको किसी का मैसेज आएगा। क्यों? क्योंकि हमने whatsapp पर इंटरनेट को ब्लॉक कर दिया है और पूरी तरह से हम whatsapp पर ऑफलाइन हैं। अब मान लीजिए आपको वापस से दोबारा online आना है तो आपको वापस से इसी सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर वाईफाई वाली सेटिंग को ऑन कर देना है, या जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपको whatsapp को रिसेंट ऐप से क्लियर कर देना है। इसके बाद अगर आप whatsapp को ओपन करेंगे तो दोस्तों जो भी मैसेज आपको किए गए हैं वो मैसेज सभी आपको आ जाएंगे। और अब अगर कोई बंदा आपको मैसेज करेगा तो उसके मैसेज पर double tick शो होगा, single tick शो नहीं होगा और सामने वाले को पता चल जाएगा कि आप online आ चुके हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं और 24 घंटे online रहकर सभी लोगों को ऑफलाइन दिखा सकते हैं। अब मान लीजिए दोस्तों ये सेटिंग आपके फ़ोन में नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एप्लीकेशन को ओपन करना है, सभी परमिशन को अलाउ करना है और यहां पर आपको whatsapp को सर्च कर लेना है। और whatsapp के सामने दोस्तों यहां पर इंटरनेट का एक आइकॉन बना हुआ होगा, आपको उस पर टिक करके whatsapp पर इंटरनेट को ब्लॉक कर देना है। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको कोई बंदा whatsapp पर मैसेज करेगा तो उसको सिर्फ single tick दिखाई देगा, double tick दिखाई नहीं देगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आपको मेरे ये वॉलपेपर पसंद है तो इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.